हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल RS NOTES पर। और दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं टॉप 100 साइंस के इम्पोर्टेंट मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जो कि आपके H S S C, S S C, C TET, H TET, REET और नेट exams के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट अति महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो आप एक भी क्वेश्चन मिस ना कीजिएगा, वीडियो अंत तक देखिए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला है, संसार का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? यह है रेफ्लेशिया। अगला है, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? यह पुष्प। अगला है, मानव शरीर में रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पर होता है? यह होता है वृक्क में। अगला है, सफेद रक्त कण यानी डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या है? यह रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना। अगला है, राजस्थान में तांबे का विशाल भंडार किस क्षेत्र में स्थित है? यह खेतड़ी क्षेत्र में। अगला है, भारत की प्रमुख धान्य फसल कौन सी है? यह है चावल। अगला है, पत्तियों के दो मुख्य कार्य क्या होते हैं? यह प्रकाश संश्लेषण व वाष्पोत्सर्जन। अगला है, डॉक्टर, चित्रकार, शिल्पकार आदि के द्वारा उपयोग किए जाने वाले कैल्शियम सल्फेट का लोकप्रिय नाम क्या है? यह प्लास्टर ऑफ पेरिस। अगला है, सोने के आभूषण बनाते समय उसमें कौन सी धातु मिलाई जाती है? ये मिलाई जाती है तांबा। अगला है, निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन सी है? यह है ओस्मियम। अगला है, निम्न में से आग बुझाने वाली गैस कौन सी है? यह कार्बन डाइऑक्साइड। अगला है, रात्रि में पेड़ के नीचे सोना हानिकारक होता है क्योंकि पेड़ छोड़ते हैं, ये छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड।
अगला है, मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? यह है ऑक्सीजन। अगला है, टमाटर सॉस में क्या पाया जाता है? ये पाया जाता है एसिटिक अम्ल। अगला है, बायोलॉजी के जन्मदाता के रूप में किसे जाना जाता है? ये है अरस्तु। अगला है, किस पौधे का फल भूमि के नीचे पाया जाता है? यह है मूंगफली। अगला है, कोशिका को एक निश्चित रूप कौन प्रदान करती है? यह है कोशिका भित्ति। अगला है, पत्तियों को हरा रंग किसके द्वारा प्राप्त होता है? ये होता है क्लोरोप्लास्ट के कारण। अगला है, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान कहाँ स्थित है? यह है नागपुर में। अगला है, भूरी क्रांति किससे संबंधित है? यह है उर्वरकों के उत्पाद से। अगला है, मादा पशुओं में बच्चे पैदा होते समय कौन सा हार्मोन अधिक सक्रिय होता है? यह होता है ऑक्सीटोसिन। अगला है, भारत का कौन सा राज्य एशिया की अंडे की टोकरी के नाम से जाना जाता है? ये जाना जाता है आंध्र प्रदेश। अगला है, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान कहाँ स्थित है? यह है बरेली में। अगला है, लाल क्रांति किससे संबंधित है? यह है मांस उत्पादन से। अगला है, मुर्गियों की सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी है? यह है रानीखेत। अगला है, दूध का घनत्व किस यंत्र की सहायता से ज्ञात किया जाता है? ये किया जाता है लैक्टोमीटर से। अगला है, भारत में सर्वाधिक पशुधन किस राज्य में पाया जाता है? यह है उत्तर प्रदेश में।
अगला है, निम्नलिखित में से किसके दूध में वसा की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है? यह है रेनडियर। अगला है, गरीबों की गाय के नाम से किसे जाना जाता है? यह है बकरी को। अगला है, दुधारू गाय की मुख्य पहचान क्या होती है? यह अयन पूर्ण विकसित होता है, दुग्ध नलिका उभरी रहती है और दुग्ध नलिका टेढ़ी मेढ़ी होती है। अगला है, ऊन के लिए विख्यात पशु पश्मीना क्या है? यह है बकरी। अगला है, किस स्तनधारी के दूध में जल की मात्रा सबसे कम होती है? ये होती है मादा हाथी के दूध में। अगला है, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? यह है देहरादून में। अगला है, मनुष्य के शरीर में एंटमीबा हिस्टोलिटिका कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है आंत में। अगला है, मच्छर में मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र किसने खोजा था? ये खोजा था रोनाल्ड रोस ने। अगला है, निम्न में से किसमें रक्त नहीं होता है किंतु वह श्वसन करता है? ये होता है हाइड्रा में। अगला है, निम्नलिखित में से किसे जेलीफिश के नाम से जाना जाता है? ये जाना जाता है ओरिलिया को। अगला है, निम्न में से किसके अधपके मांस को खाने से फीताकृमि मनुष्य की आंत में पहुंचता है? ये पहुंचता है सूअर के मांस खाने से। अगला है, केंचुए में कितनी आंखें होती हैं? ये होती हैं कोई नेत्र नहीं होता। अगला है, तितली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं? क्योंकि उनमें टैपिटम ल्यूसिडम पाया जाता है। अगला है, समुद्री घोड़ा किस वर्ग का उदाहरण है? यह है मत्स्य वर्ग का। अगला है, निम्न में से मलेरिया रोग का वाहक कौन है? यह मादा एनाफिलीज मच्छर।
अगला है सबसे विषैली मछली कौन सी है? यह है पसाण मछली। अगला है सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? यह है शुतुरमुर्ग। अगला है निम्नलिखित में से घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? यह किंग कोबरा। अगला है पावो क्रिस्टेस किसका वैज्ञानिक नाम है? यह है मोर का। अगला है सबसे विशाल जीवित स्तनपायी प्राणी कौन सा है? यह है नीली व्हेल। अगला है निम्न में से सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? यह है हमिंग बर्ड। अगला है तारपीन का तेल किससे प्राप्त किया जाता है? यह चीड़ से। अगला है सामान्य प्रयोग में आने वाला मसाला लौंग कहाँ से प्राप्त होता है? ये होता है फूल की कली से। अगला है भूमि में पौधों की जड़ों के लिए उपलब्ध जल होता है। ये होता है कोशिका जल के रूप में। अगला है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कब होती है? ये होती है केवल दिन में। अगला है कोशिका के भीतर श्वसन का केंद्र कौन होता है? ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया। अगला है मानव शरीर में पित्त का प्रमुख कार्य क्या है? यह वसा का एंजाइम द्वारा पाचन करना। अगला है वह यंत्र जिसके द्वारा तने की वृद्धि दर सही रूप में नापी जाती है कौन सा है? यह है ऑक्सीजनोमीटर। अगला है अग्नि नीरजा रोग किससे संबंधित है? यह सेब से। अगला है मानव शरीर में ला, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ पर होता है? यह होता है अस्थि मज्जा में। अगला है जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं तब हम किस प्रकार के उपभोक्ता हैं? हम हैं द्वितीयक उपभोक्ता। अगला यदि जल का प्रदूषण वर्तमान गति से होता रहा तो अंततः द्वितीयक उपभोक्ता। अगला है, जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? ये होता है डेमोग्राफी। अगला है, मनुष्य की त्वचा किस स्थान पर सबसे मोटी होती है? ये होती है तलवे पर। अगला है, ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? ये होती है शोर। अगला है, मानव शरीर में किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? ये होती है अरु यानी जांघ की, जिसे फीमर भी कहा जाता है। अगला है, अत्यधिक ऊंचे ताप की माप किससे की जाती है? ये की जाती है पूर्ण विकिरण तापमापी से। अगला है, इंद्रधनुष बनने का क्या कारण है? यह वायुमंडल में सूर्य की किरणों का जल बूंदों के द्वारा परावर्तन। अगला है, सूर्य का ताप किसके द्वारा मापा जाता है? यह पायरोमीटर तापमापी द्वारा। अगला है, सेल्सियस तापक्रम पर जल के क्वथनांक तथा हिमांक क्या होते हैं? ये होते हैं 100 डिग्री सेल्सियस क्वथनांक होता है और 0 डिग्री सेल्सियस हिमांक होता है। अगला है, तरंग का वेग आवृत्ति तथा तरंग दैर्ध्य में क्या संबंध है? यह तरंग का वेग इज इक्वल टू आवृत्ति मल्टीप्लाई बाय तरंग दैर्ध्य, V is equal to N lambda. ये लैम्डा का निशान है, याद रखिएगा। अगला है, न्यूनतम संभव ताप कितना होता है? यह माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। अगला है, निम्नलिखित में से किसमें विशिष्ट ऊष्मा का मान सर्वोच्च होता है? ये होता है जल में। अगला है, प्रकाश का वेग अधिकतम किसमें होता है? ये होता है निर्वात में। अगला है, सूर्य विकिरण का कौन सा भाग सोलर कुकर को गर्म कर देता है? ये कर देता है अवरक्त किरण। अगला है, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम किस अवधारणा की पुष्टि करता है?
ये करता है ताप संरक्षण की। अगला है, कमरे को ठंडा कैसे किया जा सकता है? ये किया जा सकता है संपीड़ित गैस को छोड़ने से। अगला है, ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है? ये होती है अनुदैर्ध्य। अगला है, प्रकाश के चिकने फर्श से टकराकर वापस लौटने की घटना को क्या कहते हैं? ये कहते हैं प्रकाश का परावर्तन। अगला है, किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम क्या होता है? ये होता है अठानवे डिग्री फ़ारेनहाइट। अगला, चिल्लाते समय व्यक्ति हमेशा हथेली को मुंह के समीप क्यों रखते हैं? क्योंकि उस स्थिति में ध्वनि ऊर्जा सिर्फ एक दिशा में इंगित होगी। अगला है, समुद्री जल से शुद्ध जल किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? ये किया जा सकता है आसवन विधि द्वारा। अगला है, दलदली भूमि से कौन सी गैस निकलती है? ये निकलती है मीथेन। अगला है, मांसपेशियों में किस अम्ल के एकत्रित होने से थकावट आती है? ये आती है लैक्टिक अम्ल से। अगला है, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ये पाया जाता है टार्टरिक अम्ल। अगला है, कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? ये कहलाता है ऑर्गेनोलॉजी। अगला है, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? ये होती है तंत्रिका कोशिका। अगला है, दांत मुख्य रूप से किस पदार्थ के बने होते हैं? ये बने होते हैं डेंटाइन के। अगला है, किस जंतु की आकृति पैर की चप्पल के समान होती है? ये होती है पैरामीशियम की। अगला है, केंचुए की कितनी आंखें होती हैं? ये होती हैं एक भी नहीं। अगला है, गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है? यह विटामिन ए का। अगला है, निम्न में से किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं पाया जाता है? ये पाया, नहीं पाया जाता है चावल में। अगला है, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? ये होता है तेरह सौ पचास ग्राम का।
अगला है, रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? यह लोहा। अगला है, किण्वन का उदाहरण कौन सा है? यह दूध का खट्टा होना, खाने की ब्रेड का बनना और गीले आटे का खट्टा होना। अगला है, निम्न में से कौन सा आहार मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है? यह है पनीर। अगला है, निम्न में से कौन एक उड़ने वाली छिपकली है? यह है ड्रैको। अगला है, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? यह किंग कोबरा। अगला है, भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली कौन सी है? यह है व्हेल शार्क। अगला है, दालें किसका एक अच्छा स्रोत होती है? ये होती है प्रोटीन का। अगला है, देसी घी में से सुगंध क्यों आती है? यह आती है डाई एसिटिल के कारण। अगला है, इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? यह होता है लाल रंग का। अंतिम है, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? ये किया था जे एल बेयर्ड ने। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी, और RS NOTES चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में आपसे, तब तक के लिए धन्यवाद।